हेलो दोस्तों आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है इस वीडियो में हम पांच अधुत धासू फिल्मों के बारे में बात करेंगे जो हिंदी में भी उपलब्ध हैं और सभी मूवीज के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आप जाके सारी मूवीज को फ्री में डाउनलोड और ऑनलाइन भी देख सकते हैं वीडियो स्टार्ट गरने से पहले आप सभी को एक रिक्वेस्ट है इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए और वीडियो खतम होने के बाद अभी जाके सभी मूवीज को देखिए या तो डाउनलोड करिए क्य यह मूवी 2018 में रिलीस हुई थी, 2018 में रिलीस हुई मूवी में से यह एक बेहतरिन मूवी है जिसकी कुल बजेट 5 क्रोज थी और इस मूवी ने कमाई की 13.57 क्रोज आइस मूवी की कहानी की बात किये तो मूवी में हस्तार एक भयानक एकाई है जो किसी व्यक्ति को शाप द और मूवी की कहानी ने मानव स्वभाव और कभी न खत्म होने वाले लालच पर जोर दिया है। हस्तर का यह मित होता है कि जब सम्रिद्धी की देवी ने दुनिया का निर्मान किया तो उसने हस्तर को जंग लिया जिसके बाद 16 करोड देवता और देवी ने भी जंग लिये थे हस्तर देवी मा की पहला संतान था, वह उसका सबसे पसंदीदा बच्चा था, लेकिन हस्तर बहुत लाल्ची था जबकि देवी माने हस्तर को ब्रमान में सभी सोने या सभी भोजन के स्वामित्वों की पेशकश की तो उसने सोने को ले लिया और साथ ही अपने भाईयों और बहनों के साथ लड़ाई में लालच में भोजन लेने की कोशिश की 16 करोर देवी देवताओं ने हस्तर पर विजय प्राप की और जब उन्होंने उसे मारने की कोशिश की तो की देवी माने हस्तर को बचाया और 16 करोर देवी देवताओं ने उसे स्वीकार किया नमबर दो पर है ड्रैगन बॉल एवलूशन यह मूवी 209 में रिलीज हुई थी अक्शन और अडवेंचर, साइन्स फिक्शन और फैंटेसी पर आधारित यह मूवी 85 मिनिट की है और इस मूवी की कहानी की बात किये तो इस मूवी में एक गोकु नाम का पात्र है कहानी गोकु से शुरू होती है, जो अपने दादा दादा जी गोहन के महान मास्टर रोशी को खुजने और सभी साथ ड्रैगन बॉलर्स एकठा करने के लिए अनुरोध करता है जिन में से वह एक है, ताकि दुनिया को संभालने के लिए ड्रैगन बॉलर्स का उप्योग करने की इच्छा में बुराई लॉट पिकोलो को सफल होने से रोका जा सके नमबर तीन पर है जुमानधी, वेलकम टू जजंगल यह फिल्म 2017 में रिलीव हुई थी गूगल के 92% यूजर्ज में इस फिल्म को पसंद किया है 119 मिनिट की फिल्म कॉमेडी और आक्शन पर आधारित है और इस मूडी की कहानी की बात किये तो चार हाइज स्कूल के बच्चे एक पुराने वीडियो गेम कंसोल की खोच करते हैं और गेम के जंगल सेटिंग में पहुँचते हैं वास्तव में वयस्क अफ़तार बन जाते हैं उन्हें पता चलता है कि आप सिर्फ जुमांगी नहीं खेलते हैं आपको इसे जीवित रखना चाहिए खेल को हराने और वास्तव एक दुनिया में लौटने के लिए एट मिनिट की इस मूवी आक्शन और अडवेंचर और डॉक्यमेंटरी पर आधारित है और इस मूवी की कहानी की बात किये तो मूवी में जब उसामा बिन लादेन के अफ़वा के बारे में पता चलता है तो नेवी सील का एक समूह अपने टागट उसामा बिन लादेन की पहचान जानने के लिए आता है जब उसामा बिन लादेन के अफ़वा के बारे में पता चलता है तो CIA जीवन भर के मिशन के लिए अनुभवी अमेरिकी नौसेना सील की टीम को तयार करता है बिन लादेन परिसर के अंदर और पाकिस्तानी धर्ती पर अगोशित हमले के संभावित असर को नजरंदाज करते हुए इस तरह के अनिरनायक सबूतों के बावजूत उस टीम जो मिशन में जाती है उसको पेंटागन हमले का आदेज देता है मूवी में आगे क्या होगा आप लौन खुद देख लीजिए नमबर पांच पर है बूटिफल यह मूवी 2011 में रिलीज हुई थी इस मूवी को 82% गूगल यूजर्ज ने पसंद की है 148 मिनिट की इस मूवी ड्रामा और रोमेंस पर आधारित है और इस फिल्म की कहानी की बात किये तो यह मूवी अपने बच्चों के लिए एक पिता के बलिदान को दिखाती है बूटिफल एक पिता और उसके बच्चों के बीच एक प्रेम कहानी है यह एक संघर्षरत व्यक्ती ओक्सबल की यात्रा है जो आधुनिक बासिलोना के खतरनाक अंडवल के बीच पित्रित्व प्रेम आध्यात्मिक्ता अपराद अपराद और मृत्यू दर्मे सामन जस्य स्थापित करने के लिए संघर्ष करता है उसकी आजीविका अर्जित की जाती है सीमा से बाहर अपने बच्चों के लिए उनके बलिदान कोई सीमा नहीं जानते है भीवन की तरह यह एक बोलाकार कहानी है जहां यह समाप्त होता है जहां से शुरू होता है आज की वीडियो बस इतनी थी आपको क्या सा लागा प्लीज कॉमेंट करके बताएए साथ में वीडियो को लाइप चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए और एक बात दोस्तों आपको वीडियो के स्टार्टिंग में भी बताया है यह सभी मूवीज को ततकाल देखिए या तो डाउनलोड करिए क्योंकि बात में जो मैंने लिंक प्रोवाइड की है वो लिंक डामज भी हो सकती है हमारे वीडियो को देखने के लिए आप सभी को दिल से धन्यवाद